Jai Hind dosto, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों, Indian Army में एक और भर्ती निकल चुकी है। ये भर्ती किस एआरओ के लिए है, इस भर्ती में कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट्स के कैंडिडेट्स होंगे जो भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे, इस भर्ती का ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कब से होंगे और ये भर्ती कहाँ पर होगी और ये कब से कब तक होगी और कौन-कौन से ट्रेड्स में ये जो है वो भर्ती निकली हुई है, पूरी की पूरी जानकारी आपको इस video में देने वाले हैं। लेकिन उससे पहले आप सभी को बता दें कि दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें, जिससे आने वाली video की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की video. तो सबसे पहले तो ये जो नोटिफिकेशन है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये है दोस्तों इस भर्ती से related फुल नोटिफिकेशन, ठीक है। चलो अभी हम बात कर लेते हैं यहाँ पर कौन-कौन सी ट्रेड्स में जो है वो भर्ती निकली हुई है। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर सोल्जर जनरल ड्यूटी, ठीक है, soldier general duty, soldier technical और उसके बाद में soldier nursing assistant, soldier clerk, soldier tradesman tenth pass और सोल्जर Tradesman एट्थ पास, मतलब आर्मी के ए टू जेड पदों पर यहाँ पर भर्ती निकली हुई है ओ आर रैंक्स में, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपके लिए कौन सी भर्ती के लिए आपको कौन से पद के लिए अप्लाई करने को क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन, आपके डेट ऑफ बर्थ, आपकी हाइट, आपका चेस्ट होगा, वो मैं आपके लिए फिजिकल मेजरमेंट बता देता हूँ। तो सबसे पहले ले लेते हैं दोस्तों सोल्जर जनरल ड्यूटी के लिए। तो अगर आप सोल्जर जनरल ड्यूटी में अप्लाई करना चाहते हैं यानी कि सोल्जर जीडी में, तो आपकी जो एज लिमिट है वो साढ़े सत्रह साल से इक्कीस साल के बीच होनी चाहिए। उसके बाद में आपका डेट ऑफ बर्थ एक अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में होनी चाहिए। हाइट आपकी एक सौ उनसठ सेंटीमीटर, चेस्ट आपका सतहत्तर सेंटीमीटर, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको क्लास टेंथ पास होना चाहिए और क्लास टेंथ में आपके पैंतालीस परसेंट मार्क्स होना चाहिए। जो ओवरऑल परसेंटेज है आपकी क्लास टेंथ में वो पैंतालीस परसेंट मार्क्स होना चाहिए और आपकी जो सिंगल सब्जेक्ट में मतलब किसी भी सब्जेक्ट में तैंतीस परसेंट मार्क्स से कम नहीं होनी चाहिए। उसके बाद दोस्तों हम बात कर लेते हैं सोल्जर Technical की। तो अगर सोल्जर Technical के पद पर आप अप्लाई करने जा रहे हैं तो दोस्तों आपके पास में आपकी जो एज लिमिट है आपको साढ़े सत्रह से तेईस साल होनी चाहिए। आपकी एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में आपकी जो है वो डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। उसके बाद में आपकी हाइट एक सौ उनसठ सेंटीमीटर और आपका जो चेस्ट है वो सतहत्तर सेंटीमीटर होना चाहिए। उसके बाद में दोस्तों इंटरमीडिएट आपको पास होना जरूरी है और फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ और इंग्लिश ये चार सब्जेक्ट होना आपके इंटरमीडिएट में अनिवार्य है। ओवरऑल परसेंटेज आपकी पचास परसेंट और किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में चालीस परसेंट मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए अगर आप Technical में अप्लाई करना चाहते हैं तो।
उसके बाद में आता है दोस्तों सोल्जर नर्सिंग असिस्टेंट यानी कि एन ए। एन ए की भर्ती देखने के लिए आपके पास में दोस्तों साढ़े सत्रह से तेईस साल आपकी एज होनी चाहिए और एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। हाइट आपकी 169 सेंटीमीटर, चेस्ट आपका 77 सेंटीमीटर और आपके पास में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश ये चार सब्जेक्ट होना जरूरी है। इंटरमीडिएट में किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में 40% मार्क्स से और ओवरऑल आपके 50% मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए। उसके बाद में आता है दोस्तों सोल्जर क्लर्क। तो सोल्जर क्लर्क की भर्ती देखने के लिए एज लिमिट आपकी सेम है, साढ़े सत्रह से तेईस साल, एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ। हाइट में यहाँ पर दोस्तों आपके लिए काफ़ी ज़्यादा छूट मिल रही है, 170 या फिर 169 सेंटीमीटर मिनिमम हाइट लेते हैं। लेकिन अगर आपकी हाइट यहाँ पर कम है, 162 सेंटीमीटर भी है, तब भी आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। चेस्ट आपका 77 सेंटीमीटर और इंटरमीडिएट आपको पास होना ज़रूरी है। आर्ट, कॉमर्स, साइंस आप किसी भी स्ट्रीम से पास हैं, लेकिन आपके पास में ट्वेल्थ में मैथ और इंग्लिश होना ज़रूरी है। उसके बाद में दोस्तों 60% ओवरऑल मार्क्स और 50% आपके सिंगल सब्जेक्ट में मार्क्स होना ज़रूरी है, तभी आप क्लर्क्स के लिए अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद में बात कर लेते हैं यहाँ पर हम सोल्जर Tradesman टेंथ पास और एट्थ पास। अभी टेंथ और एट्थ पास में मैं पहले भी अंतर बता चुका हूँ। जो एट्थ पास की भर्ती होती है दोस्तों, मतलब आठवीं पास सोल्जर Tradesman की, इसमें आप केवल हाउस कीपर और मेस कीपर की ट्रेड्स पे ही अप्लाई कर सकते हैं। अगर उसके बाद में जो भी Tradesman में ट्रेड्स बचती हैं, जैसे कि आपके इक्विपमेंट, बूट रिपेयर हो गया, कुक्स हो गए, वाशरमैन हो गए, ठीक है, इस तरह से अगर आप किसी भी पद पे अप्लाई करना चाहते हैं तो आप टेंथ पास होना ज़रूरी है, ठीक है। एज लिमिट दोनों के सेम है, साढ़े सत्रह से तेईस साल, एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल 2003 के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ। हाइट आपकी 169 सेंटीमीटर, चेस्ट आपका 76 सेंटीमीटर। यहाँ पर दोस्तों क्लास टेंथ सिंपल पास होना जरूरी है, 33% मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए ओवरऑल। और यहाँ पर दोस्तों आपका सोल्जर Tradesman एट्थ पास के लिए, जो कि मेस कीपर और हाउस कीपर की भर्ती है, उसमें आपके लिए सिंपल एट्थ पास होना जरूरी है, ठीक है। तो ये तो होगी दोस्तों आपकी हाइट, चेस्ट, आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन ट्रेड वाइज कि किस ट्रेड में अप्लाई करने के लिए आपको क्या क्या डेट ऑफ बर्थ की ज़रूरत पड़ेगी। अभी मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों कि ये जो भर्ती है वो कौन से स्टेट के लिए निकली है और इस भर्ती में कौन-कौन सी डिस्ट्रिक्ट के जो हैं वो बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों आपको एक ज़रूरी चीज़ बता देना चाहता हूं कि आपने अगर video ko like नहीं किया तो video ko like कर दें और हमारे channel को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। आगे चलने से पहले दोस्तों आपको बता दें कि इस भर्ती में जो 1.6 किलोमीटर की रनिंग होगी आपकी, 10 आपसे बीम लगवाए जाएंगे, उसके बाद में 9 फीट डिच और जिगजैग बैलेंस, ये आपका होगा फिजिकल।
ग्रुप वन और ग्रुप सेकंड दो ग्रुप दिए जाएंगे आपको 1600 मीटर की रनिंग पास करने के लिए। ग्रुप वन पाँच मिनट तीस सेकंड के अंदर अगर आप पास करते हैं तो ग्रुप वन में आएंगे, जिसके लिए आपको सिक्सटी मार्क्स दिए जाएंगे। और अगर आप पाँच मिनट इकतीस सेकंड से पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड के बीच में आप आते हैं, सोलह सौ मीटर की रनिंग को पास करते हैं, तो आपके पास में फोर्टी एट मार्क्स दिए जाएंगे, ठीक है। इसी तरह से दोस्तों अगर आप दस बीम लगाते हैं तो आपको चालीस मार्क्स, नौ बीम लगाते हैं तो आपको तैंतीस मार्क्स, आठ बीम लगाते हैं तो आपको सत्ताईस मार्क्स, सात बीम लगाते हैं तो आपको इक्कीस मार्क्स और छः बीम लगाते हैं तो आपको सोलह मार्क्स दिए जाएंगे। नाइन फीट डिच और zigzag balance need to qualify होगा, ठीक है। इसके लिए आपको कोई भी मार्क्स नहीं दिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूं कि ये जो भर्ती है वो इसके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कब से कब तक ओपन होंगे और इसकी जो भर्ती की जो वेन्यू है, लोकेशन है वो कहाँ पर है और इस भर्ती में कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट्स के बच्चे जो है वो अप्लाई कर पाएंगे। तो दोस्तों ये जो भर्ती निकली हुई है ये निकली है army recruiting office Sambalpur Orissa, ठीक है। उसके बाद में इसके जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन हैं वो पाँच जनवरी दो हज़ार इक्कीस से पंद्रह फरवरी दो हज़ार इक्कीस के बीच में आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप सभी को बता दें कि ये जो भर्ती है दोस्तों वो संबलपुर एआरओ के अंडर से निकली हुई है और यहाँ पे दोस्तों इस भर्ती में आपके कौन-कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स के जो बच्चे हैं वो अप्लाई कर पाएंगे। तो सबसे पहले देख सकते हैं यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट्स का नाम दिया गया है, अंगुल है, बालनगीर है, बारगढ़ है, ढेंकनाल है, देवगढ़ है, झारसुगुड़ा है, क्योंझर है, संबलपुर है, उसके बाद में संबरनपुर है, उसके बाद में सुंदरगढ़ है। ये जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं इनके जो बच्चे हैं, कैंडिडेट्स हैं, वो इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। और ये जो भर्ती है वो दो मार्च दो हज़ार इक्कीस से ग्यारह मार्च दो हज़ार इक्कीस के बीच में आपकी होगी। एग्जैक्ट लोकेशन एंड जो आपका होगी, कहाँ पर ये भर्ती कहाँ पर होनी है, वो आपको बाद में ईमेल के जरिए जब आपके एडमिट कार्ड अलॉट किए जाएंगे तब आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। तो आज की वीडियो बस इतनी ही थी दोस्तों। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन मैं आपको फिर से बता देता हूं कि पाँच जनवरी दो हज़ार इक्कीस से पंद्रह फरवरी दो हज़ार इक्कीस के बीच में आप इसके ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। एक बात आपको और बता दें कि अगर आप दोस्तों आर्मी की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हमारे चैनल पर आपके लिए आर्मी की तैयारी के लिए math, reasoning, general knowledge, GK, GS जो भी है पूरे के जो है क्वेश्चन एंड आंसर और पिछले साल के सॉल्व्ड क्वेश्चन पेपर भी कराए जाते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। Thank you for watching. Jai Hind, जय भारत।